हम सभी के घरों में सबसे ज़्यादा पॉजिटिव जगह होती है हमारे घर का मंदिर। रोज़ पूजा अर्चना करके हम अपने घर में खुशियाँ आने की कामना करते हैं। पूजा करते वक्त हम बहुत सारी चीज़ों का रोज़ ही यूज़ करते हैं, जैसे रोली और धूप। तो रोली यहाँ पे मैं बिल्कुल Chemical free यूज़ करती हूँ, जो मैं घर में ही बनाती हूँ। तो आज आपके साथ भी इसकी विधि शेयर करूँगी और किचन में रखे हुए सामान से ही हम इसे बनाएंगे। मार्केट में जो रोली मिलती है वो केमिकल वाली होती है, उसे यूज़ नहीं करती हूँ। और सूखे हुए बेजान फूलों से बहुत ही सुगंधित धूप बना के तैयार करेंगे। अपने घर में अगर आप धूनी देते हैं और काफ़ी चीज़ें धूनी देने में यूज़ करते हैं, तो सिर्फ एक धूप जला के आप हर चीज़ की धूनी दे पाएंगे। घर में बहुत ही अच्छी Positivity आएगी और आप घर के एक कोने में इसे जला देंगे तो सारा जो घर है ना वो महक उठेगा। धूप में भी सारी वही चीज़ें यूज़ की हैं जो हमारे किचन में या हमारी पूजा में यूज़ होती हैं, तो इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। होप आपको मेरी ये वीडियो पसंद आएगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं मेरा जो रोली का डब्बा है ना वो ख़त्म हो गया है और यहाँ मैं किचन के सामान से ही दोबारा से रोली तैयार करूँगी। तो यहाँ पे मैंने डब्बे को अच्छे से वॉश करके और रख दिया है सूखने के लिए। और यहाँ पे मैंने ले लिया है हल्दी का पैकेट। यहाँ पे जो खाने वाली हल्दी होती है वही हल्दी ली है मैंने, लेकिन मैं पूजा के लिए रोली बना रही हूँ तो इसलिए मैंने नए पैकेट का यूज़ किया है। जो खाने वाला डब्बा होता है ना उसमें से हल्दी नहीं यूज़ करेंगे, क्योंकि जो पूजा का सामान है ना वो बिल्कुल शुद्ध होना चाहिए। इसमें मैंने खाने वाला जो चूना होता है जो पान वगैरह में खाते हैं वो मैंने इसमें दो बूंद ऐड कर दिया है। आप ड्राई भी ले सकते हैं, बस चुटकी भर लेना है। और यहाँ पे अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने थोड़ा सा ना नींबू का टुकड़ा यहाँ छोटा सा ले लिया है और इसमें सात आठ बूंद जो नींबू है वो इसमें निचोड़ देंगे। मैं कोई भी चीज़ ऐसी नहीं यूज़ की है जो आपके स्किन को नुकसान पहुँचा सकती है, इसमें कोई भी केमिकल नहीं है। अब आप सोच रहे होंगे हल्दी तो पीले कलर की है, इसमें कोई कलर वगैरह मैं यूज़ करने वाली हूँ, तो मैं इसमें कोई भी कलर यूज़ नहीं करने वाली हूँ। तो यहाँ मैंने ले लिया है गंगा जल। आप किसी भी साफ़ पानी का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैंने गंगा जल का ही यूज़ किया है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा थोड़ा इसमें ऐड करना शुरू कर दिया है। जैसे जैसे आप ऐड करेंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे ये अपना कलर चेंज कर लेगा। तो आप देख रहे हैं धीरे धीरे ये रेड कलर का हो गया है। आप उसको हो सकता है थोड़ा सा महरून कलर में ये हो, लेकिन ये कलर भी बहुत ही सुंदर लगता है। तो आप देख सकते हैं इसने कम्प्लीटली अपना जो कलर है वो चेंज कर लिया है। मेरे हाथों पे भी रेड कलर चढ़ चुका है। तो यहाँ पे मैं इसमें खुशबू के लिए एसेंस यूज़ कर रही हूँ, आप इसे ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने सैंडल एसेंस का यूज़ किया है और इसमें दो बूंद ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। सैंडल एसेंस जो है ये बहुत ही कंसनट्रेटेड है, तो यहाँ पे मैंने इसे डाइल्यूट करके नहीं ऐड किया था। इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू भी आ रही है और देखिए यहाँ पे मेरे हाथों पे भी रेड कलर चढ़ चुका है। तो मैं आपको ना बाहर रोशनी में ले जाके दिखाती हूँ। इसका जो कलर है ना ये आपको धूप में अच्छे से दिखाई देगा। तो यहाँ पे आपको इसे धूप में सुखा लेना है। सूखने के बाद आप देख सकते हैं ये बिल्कुल ड्राई हो चुका है, एकदम पाउडर फॉर्म में है। तो यूज़ करने से पहले जो डब्बी मैंने इसकी वॉश करके रखी थी उसमें इसे स्टोर करके रख रही हूँ। यहाँ पे क्या है, मैं इसे ड्राई भी यूज़ करती हूँ और मैं इसे गीला करके भी यूज़ करती हूँ। तो मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये जो अपना कलर है ना बिल्कुल भी चेंज नहीं करता और जो ये रोली है ना ये बहुत ही अच्छी रहती है आपकी स्किन के लिए भी, और आप घर में ही बिल्कुल नेचुरल तरीके से ये रोली तैयार कर सकते हैं। तो चलिए धूनी देने के लिए स्पेशल धूप भी तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने सूखे हुए फूल लिए हैं, ये माला में है, बंधनवार में भी हम यूज़ करते हैं और अपने घर के डेकोरेशन में भी हम फूल यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे ये सारे फूल जो है ना सूख चुके हैं, बहुत अच्छे तरीके से सूख चुके हैं। इसको ऐसे क्रश कर रही हूँ ना तो ये बिल्कुल अच्छे से क्रश हो जा रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने सारे फूल जो है ना माला में से निकाल लिए हैं और इसके बाद इसे हाथों से क्रश कर लेंगे। तो यहाँ पे मेरे पास गेंदे के फूल हैं, आप यहाँ पे कोई भी फूल यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो फूल आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं, बस सूखे हुए फूल होने चाहिए। तो यहाँ पे मैंने सारे फूल का जो है पाउडर तैयार कर लिया है मिक्सर जार में पीस के। तो अगर दरदरा पाउडर भी है तो वो भी चलेगा, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल इस तरीके से आपको पाउडर तैयार कर लेना है। यहाँ पे मैंने भी इसका पाउडर तैयार कर लिया है। अब इसमें ऐड करेंगे कपूर। कपूर की यहाँ मैंने चार टिक्कियाँ ली हैं, इसमें जितनी भी कपूर होते हैं वो सारी मैंने यूज़ कर ली हैं। आप इसमें ज़्यादा भी टिक्कियाँ यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे सारी चीज़ें वो इस्तेमाल की हैं जो हम धूनी देने में अक्सर इस्तेमाल करते हैं, जैसे तेज़ पत्ता, लौंग और दालचीनी। इन सभी चीज़ों की धूनी घर में देनी चाहिए। तो इन सभी चीज़ों को हमने पीस लिया है। तो यहाँ पे अगर पाउडर दरदरा है तो भी चलेगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। दो चम्मच यहाँ पे मैंने हवन सामग्री ऐड की है और दो चम्मच यहाँ शहद ऐड किया है। शहद ऐड करने से इसमें बाइंडिंग आएगी, तो आप थोड़ा ज़्यादा भी इसमें ऐड कर सकते हैं, बस एक चम्मच और आप इसमें मिला सकते हैं। यहाँ पे मैंने घी मिला लिया है, तो यहाँ मैंने जमा हुआ घी ऐड किया है, तो एक चम्मच भर के यहाँ मैंने मिक्स कर लिया है। तो इसे अच्छे से हाथों से मिक्स कर लेंगे, सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स होनी चाहिए। तो यहाँ पे मैंने दोबारा गंगा जल यूज़ किया है और गंगा जल में यहाँ मैं सैंडल एसेंस यूज़ कर रही हूँ। तो आप यहाँ पे इसे डाइल्यूट करके ही यूज़ करिए। यहाँ पे हम जल जो यूज़ कर रहे हैं ना, इसे बाइंड करने के लिए यूज़ कर रहे हैं। घी, शहद और जल से ये अच्छे से बाइंड होने लगेगा। तो आप देख सकते हैं जैसे आप मुट्ठी बनाएंगे ना तो यहाँ पे ये बाइंड हो रहा है। तो कोई भी दिया ले लीजिए, यहाँ पे आप बड़ा दिया यूज़ कर सकते हैं, छोटा दिया यूज़ कर सकते हैं, या फिर कोई कटोरी वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं। जो भी आपको शेप बनाना है आप बना सकते हैं। यहाँ मैं आपको दोनों शेप बनाना बताऊंगी, धूप का शेप भी बताऊंगी और दिए का शेप भी मैं आपको दिखा रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने दिए में ना सामग्री ले ली है और इस तरीके से थंब से आप इसे प्रेशर डालेंगे तो ये जो दिए के शेप में तैयार हो जाएगा। बीच में यहाँ मैंने थंब से थोड़ा गड्ढा भी किया है जो मैं आपको बाद में बताऊंगी। तो ये देखिए, ये शेप ना बिल्कुल अच्छे तरीके से तैयार हो जाती है और ये निकल भी जाता है। तो यहाँ मैं आपको धूप का भी शेप दिखा रही हूँ। सरफेस पे रख के इसे धूप का शेप दे दीजिए जिससे कि ये अच्छे से स्टैंड हो पाए। तो आप देख सकते हैं यहाँ मेरी धूप भी तैयार है। तो अब मैंने यहाँ दोनों शेप की ही तैयार की है। आपकी जो मर्जी, आपका जो भी मन करे, जैसा भी मन करे वैसे आप धूप तैयार कर लीजिए। तो यहाँ पे मेरी सारी धूप तैयार है और मेरे हाथों में से सैंडल की खुशबू भी जा नहीं रही है और बिल्कुल जो नेचुरल येलो कलर है ना वो मेरे हाथों में आ गया है। धूप में देख सकते हैं ये कितने ब्राइट येलो कलर की दिखाई दे रही हैं। तो यहाँ मैंने इसे धूप में सुखा लिया था। देखिए आजकल सर्दियाँ हैं तो थोड़ी ज़्यादा देर लग सकती है आपको इसे सुखाने में, लेकिन धूप को सेम उसी तरीके से जलाना है जैसे हम धूप जलाते हैं। तो यहाँ मैं आपको दोनों तरीके से दिखा रही हूँ। जो मैंने गोल वाली बनाई थी इसमें मैं दो कपूर की टिक्कियाँ रख के इस तरीके से जला लेती हूँ और जो लंबी वाली धूप है उसे आप धूप की तरह जला सकते हैं। तो यहाँ मैं आपको दोनों ही धूप यूज़ करके दिखा रही हूँ। बहुत ही अच्छी और पॉजिटिव एनर्जी आपके घर में आएगी। इस धूप को आप ज़रूर यूज़ करिए और रोज़ इस धूप की धूनी देंगे तो आपके घर में खुशियाँ ही खुशियाँ आएंगी। एक बार बना के रख लेंगे तो ये आपके लंबे टाइम तक काम आएगा। आप इसे ज़्यादा अमाउंट में भी बना के रख सकते हैं। आप भी मेरी तरह अगर पूजा में शुद्ध चीज़ें यूज़ करना चाहते हैं तो आपको मेरी ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको मेरी ये रोली बनाने की और धूप बनाने की जो तरीका है वो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा।